संसद में पारित हुए कृषि बिलों का विरोध कर रही Congress पर नेता प्रतिपक्ष Gulabchand katariya ने जमकर निशाना साधा है। कटारिया ने कहा कि पचास साल तक केंद्र में राज करने वाली Congress ने किसानों के हित में कोई काम नहीं किया। वहीं कटारिया ने कहा कि इस मामले में Congress किसानों को भ्रमित करने की कोशिश कर रही है, लेकिन मैं Congress को याद दिलाना चाहता हूं कि Congress ने भी संविदा खेती को आगे बढ़ाने का काम किया। साथ ही कटारिया ने कहा कि मोदी सरकार ने एम एस पी का को छह साल में बढ़ाने का काम किया है।
राज किया है और पचपन साल तक प्रदेशों में राज किया और किसान के नाम से ही उन्होंने अपनी दुकान चलाई। पचास साल में वो क्या किया वो देश की जनता के सामने, किसान के सामने स्पष्ट है। लेकिन उसके बाद भी उनकी हिम्मत को दाद देना पड़ेगा। तो उसके बाद भी उस असत्य को सत्य साबित करने के लिए जिस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करते हैं और काला कानून है, पैसा है, पता नहीं क्या क्या शब्दों का प्रयोग किया। मैं उनसे विनम्र प्रार्थना ये करता हूँ, भगवान के लिए पहले इन सारे तीनों जो अमेंडमेंट किए हैं इनको ठीक प्रकार से पढ़ो और पढ़ने के बाद इस पर एक एक पर आ जाओ। पहला जो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में संशोधन किया, ये मांग आज से नहीं कई वर्षों से।